मोड तैसिल में महिला नायब तैसिलदार पर अवद्र भासा का इस्तिमाल करने के साथ ही उन पर रिश्वत मांगने का आरूप लगाए गया है। अधिवगताओं ने सोवमबार तक उच्चा दीकारियों को मधहस्ता करने का समय दिया था। लेकिन उच्चा दीकारियों द्वारे में कोई भी रुची नहीं लिगई तो गुशा एधिवगताओं ने कारे का वहिसकार करते हुए धर ना शुरू कर दिया। जिसमें मौट बार्संग सचिव अर्विंद समाधिया के मुताबिक बीते दुनों अधिवक्ताओं ने एक लिखत रूप से शिकायती पत्र दिया था, जिसमें नायब तहसिलदार के पत पर तैनाथ रोशनी सोलंकी की शिकायत की गई थी, अरोप था कि नायब तहसिलदार अ कारियों को अध्याक्षव सचप को संबोद करके दिया गया था चुदा तारीक में फिर इसके संबंद में एक मीटिंग बुलाई गई इसमें समस्त अधबक्ताओं के विचार लिए गए जिसमें समस्त अधबक्ताओं ने नाइप तैसिलार रोशनी सोलंकी के बारे में बताय के बाद हमारे बारे संब है की आज सोंबार तक नाइप तैसिलार रोशनी शोलंकी के नियालय का वैसकार बारे संब करेगा अगर सोंबार तक अगर किसी अथकारी ने अगर मद्यस्ताल नहीं की तो इस सर्थाल को हम लोग जारी रखेंगे मोट से अस्वाल सिंग की रिपोर्ट आज ही एड्मीशन लें क्राम राग्वेंद्र क्रशी महाविद्याले वद्डिग्री कॉलेज क्राम धवाकर मौरानिपुर जासी